omshanti. 11 अगस्त के ईश्वरदान में सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि स्व को निमित्त समझ, मैं जैसे कि इंस्ट्रूमेंट हूँ, व्यर्थ संकल्प व व्यर्थ वृत्ति मतलब एटीट्यूड से मुक्त रहने वाले विश्व कल्याणकारी भवा। मैं विश्व कल्याण के कार्य अर्थ निमित्त हूँ। सारे विश्व में कल्याण करना है तो परमात्मा मेरे द्वारा कराएगा, मेरे को अहंकार ना आ जाए कि मैं करूँगा या मैं करूँगी। इस जिम्मेवारी की स्मृति में रहो तो कभी भी किसी के प्रति व अपने प्रति व्यर्थ संकल्प व व्यर्थ वृत्ति नहीं हो सकती। परमात्मा करा रहे हैं तो ये ऐसा क्यों करता है, ये ऐसा क्यों बोलता है, इसको ऐसे नहीं करना चाहिए, ऐसे नहीं बोलना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए था, ये व्यर्थ बातें हो गई और हमारा एटीट्यूड उनके प्रति गलत हो गया। परमात्मा करवा रहे हैं, जो जैसा करेगा वैसा पाएगा। और अगर मैंने परमात्मा की बातों को मान करके, सुन करके, चल करके उन पर कुछ कार्य किया है तो वो मेरे कर्म में जुट जाएगा। जिम्मेवार आत्माएँ एक भी अकल्याणकारी संकल्प नहीं कर सकते, ना अपने प्रति ना औरों के प्रति। एक सेकंड भी व्यर्थ वृत्ति मतलब एटीट्यूड नहीं बना सकते किसी के प्रति भी, ना अपने प्रति भी, क्योंकि उनकी वृत्ति से वायुमंडल का परिवर्तन होना है। हम जैसे वाइब्रेशंस क्रिएट करेंगे, अगर हम स्ट्रेस में रहेंगे, टेंशन में रहेंगे, तो घर वाले भी स्ट्रेस और टेंशन के वाइब्रेशंस को फील करेंगे। चाहे हम स्ट्रेस और टेंशन की बातें बोल नहीं रहे हैं उनको, लेकिन सोच रहे हैं, तो उससे भी आप इमेजिन करें कि अगर आप नेगेटिव व्यर्थ की बातें सोच रहे हैं तो आप आत्मा से यहाँ से काले बादल फैल रहे हैं, छा रहे हैं, काली तरंगें जा रही हैं, जो कि अन्य आपके घर में रहने वाले आत्माओं को भी टच कर रही हैं। इमेजिन करें ऐसा हो रहा है। और जब आप व्यर्थ से मुक्त हो जाते हैं, जब आप व्यर्थ संकल्प या व्यर्थ वृत्ति से आप मुक्त रहते हैं और आप सकारात्मक रहते हैं, तो आप सोचिए सफ़ेद किरणें यहाँ से, सफ़ेद बादल जो कि क्या हो रहे हैं, चारों तरफ फैल रहे हैं और हर एक आत्मा को टच कर रहे हैं। इमेजिन करिएगा जब भी ऐसा हो आपके साथ में। तो इसलिए सर्व के प्रति उनकी शुभ भावना, शुभकामना स्वतः रहती है। omshanti.